हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? मैं जहाँ तक मानता हूँ कि आप लोग कुशल होंगे। आज हम physics का 25 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप लाए हैं जो कि महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आप लोग इस पूरा वीडियो को देखें और वीडियो को गौर से देखें, आपका एक प्रश्न मिस नहीं हो जाए। तो मैं इसी के साथ स्टार्ट करता हूँ। पहला प्रश्न देखता हूँ। पहला प्रश्न क्या कहता है कि एक फर्मी में कितना मीटर होता है? एक फर्मी में कितना मीटर होता है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, वन बटा दस के पावर पंद्रह मीटर। इसी को पलट के दे सकता है दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखता हूँ। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि लोग लोगोरिथम के आविष्कारक, लोगोरिथम के जो आविष्कारक है वो जॉन नेपियर है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसका क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? दोस्तों तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जो क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक है वो कौन है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मैक्स प्लांक। चौथ पांचवा नंबर क्वेश्चन, पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? किसी माध्यम में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं हो सकती, यानी किस माध्यम में है जो अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं हो सकती है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हवा। छठा नंबर क्वेश्चन, अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न हो सकती है, अनुदैर्ध्य तरंग है जो किसमें उत्पन्न हो सकती है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा, सभी माध्यम में। सातवां नंबर क्वेश्चन, सातवां नंबर क्वेश्चन कहता है घड़ी के चाबी में संचित ऊर्जा क्या होती है? घड़ी के जो चाबी होती है उसमें संचित ऊर्जा क्या होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, संभावित ऊर्जा। क्या होगा? संभावित ऊर्जा। सातवां नंबर क्वेश्चन है कि फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक लेंस होता है। फोटोग्राफी जो कैमरा होता है उसका अभिदृश्यक लेंस कैसा होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी उत्तल हो जाएगा। आठवां नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि सूर्य के प्रकाश का आंतरिक परिवर्तन हो सकता है तब जब प्रकाश क्या होगा, जल से वायु में जाए। प्रकाश जब जल से वायु में जाएगा तभी सूर्य के प्रकाश का क्या होगा, आंतरिक परिवर्तन हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? दोस्तों नौवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, कोरोना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी, कोरोना। क्वेश्चन नंबर दस, यदि वायुमंडल न होती तो दिन की अवधि क्या होती? दोस्तों क्वेश्चन क्या कर रहा है कि यदि वायुमंडल न होती तो दिन की अवधि क्या होती? तो दिन की अवधि जो है वो कम हो जाती। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए।
ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कहता है न्यूनतम संभवतः ताप क्या होता है? तो न्यूनतम संभवतः ताप जो होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए। उसका क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहता है, उष्मा किस प्रक्रिया से सर्वाधिक तीव्र गति से स्थानांतरित होती है? उष्मा जो है किस अभिक्रिया से तीव्र गति से क्या होता है, स्थानांतरित होती है? तो विकिरण हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका क्या? सी। बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है कि घरेलू प्रकाश के लिए प्रयुक्त लैंप किस क्रम में जोड़ा जाता है? घरेलू प्रकाश के लिए प्रयुक्त लैंप जो है किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, समांतर क्रम में। क्या हो जाएगा? समांतर क्रम। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? ट्रांसफार्मर जो होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? तो ट्रांसफार्मर है जो चुंबकीय प्रेरण सिद्धांत पर कार्य करती है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है कि ऊर्जा का क्षय कम होता है। ऊर्जा का जो क्षय कम होता है वह किसमें होता है? तो ऊर्जा का जो कम क्षय होता है वो किसमें होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दृष्टकारी धारा में। क्या हो जाएगा? दृष्टकारी धारा में। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है कि विद्युत चुंबकीय तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंगों में किसकी आवृत्ति अधिक होती है? तो दोस्तों इसका वाई किरण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या? बी। सत्रह नंबर क्वेश्चन कहता है कि थोरियम का नाभिक को बदला जा सकता है, यानी थोरियम का जो नाभिक है वो किसे बदला जा सकता है? तो प्लूटोनियम। इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी। ई बराबर एम सी स्क्वायर, ई बराबर एम सी स्क्वायर किसने दिया था? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी आइंस्टीन ने दिया था, ऑप्शन नंबर बी आइंस्टीन ने। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं क्या कहता है, प्रकाश तरंग का उदाहरण क्या है? प्रकाश तरंग का उदाहरण क्या है? तो प्रकाश तरंग का उदाहरण विद्युत चुंबकीय अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है। किसका उदाहरण? ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? बी। क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कहता है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो काल्पनिक और सीधा होता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। ऑप्शन नंबर क्या? सी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कहता है कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? तो दोस्तों आधी होती है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि ध्वनि तरंगे होती है, ध्वनि तरंगे जो है वो कैसा होती है? तो ध्वनि तरंगे जो है अनुदैर्ध्य होती है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेईस क्या कहता है कि पनडुब्बी आधारित है, यानी पनडुब्बी जो होता है वो किसके सिद्धांत पर आधारित है। तो ये बहुत वीवीआई क्वेश्चन है जो कि बिहार बोर्ड 2008, 2010 और 2017 में पूछा है। तो यह जो है आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि प्रतिबल और विकृति, प्रतिबल और विकृति का अनुपात क्या होता है। तो प्रतिबल और विकृति का अनुपात जो प्रत्यास्था गुणांक होता है। क्या होता है, प्रत्यास्था गुणांक। इसी के साथ दोस्तों क्वेश्चन खत्म हुआ। आप लोग लाइक कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद।